कि नमस्कार दोस्तों मैं आशा करती हैं कि आप लोग जहां कि होंगे अच्छे होंगे जह हम्रेमा चैनल में आप सब का सागत है आज मैं फिर से एक नए वीडियो लाएक कर आए हूं देखिए दोस्तों सुबह के नास्ते में हम क्या दिखाना चाहते हैं आप लोग देखिए दोस्तों हमने यहां पर वीडियो चैनल लेके आएं दोस्तों इनकों कैसे बनाएंगे आप लोग देखिए सुबह के नास्ते में लोग समोसे खाते हैं चाह पीते हैं पकोड़े खाते हैं हम यहां पर बहुत अच्छा नास्ता बताने वाले हैं दोस्तों देख सकते हैं यह अरह पे हमने जो चणे रख्य हैं एग चले बहुत अच्छे होते हैं इनको वह ने एकरात के लिए इनकोु परोट थे जा olha मा पर्यों हो गए इस पनी हो गया है इस पर अंटे जो बहुत M जो लोग सुबह दोरने जाते हैं, अड़के हों या लड़किया हों, कोई भी चने खा सकते हैं, सीहत के लिए बहुत अच्छे होते हैं, इनको एक बार जरूर बना के खाईए, दोस्तों इनमें कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है, इनको केवल भीगो के रखना पड़ता है, दो सकते हैं, अगर इनको ऐसे नहीं खाना चाहते हैं, कुछ चटपटा बनाना चाहते हैं, तो आप लोग देख सकते हमने यहां पे इनके बनाने के लिए क्या-क्या सा मगरी लिया है, जहां पे हमने रोस्तों जहां पे हमने टमाटल लिया है, हरी धनिया लिया है, यहां पे हम बहुत अच्छे चान होते हैं इनको हम फुड़ा छोटे-चोटे भागों में काट लें आपको दिखाते हैं कि अपको दिखाते हैं हम छोटे छोटे टुकड़ों में हम काटेंगे दोस्तों एक बार उनको जरूर बना के खाए दोस्तों अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना कमेंट करना दोस्तों देखी दोस्तों हमने सारी चीजें करना करके रख लिया है भितुअ के applies कर लिया हरी धनियगर कु advertisements आभ इसको हम मिलाएंगे कर दो सब्सक्राइब ज़रूर्ड की हिसाड से आप मिला सकते हैं थोड़ी थोड़ी चीजे डालेंगे इसमें हम सारी चीजे मिला देंगे इसमें हम नमक डालेंगे इसमें मिला के समय ध्यान करके दोस्तों कि इसमें ज्यादत तीखाना होने पाएं ताकि इस सीहत के लिए खाये जाते हैं इसमें जो हमने सलाथ काटके डाला है यह सक्षीजें बहुत खायदेवन होती हैं दोस्तों इनको हमने मिला दिया है अब देखी दोस्तों हमने शुबेक नाफ्पा बनाकर त्यार कर दिया दोस्तों इस तरह बनाकर खाई बहुत टेस्टी नाफपा है स्विगत के लिए बहुत अच्छा दोस्तों अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो लाइक करना कमेंट करना फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों